अब एक टॉपिक इसी में हम लोग और देख लेते हैं, मॉलिक्यूलरिटी ऑफ द रिएक्शन। आखिरकार मॉलिक्यूलरिटी ऑफ द रिएक्शन क्या होता है उसको भी देख लेते हैं। तो चलिए अब लोग हम लोग आगे चलते हैं, मॉलिक्यूलरिटी ऑफ द रिएक्शन। आखिरकार मॉलिक्यूलरिटी ऑफ द रिएक्शन क्या होता है। अब देखिए मॉलिक्यूलरिटी ऑफ द रिएक्शन बड़ा ही फेमस टॉपिक है ये भी। एक बात आप जानिएगा कि अगर कहीं पे ऑर्डर ऑफ रिएक्शन बताना है किसी भी chemical reaction का, तो उसको तो हम लोग देख के नहीं पहचान सकते क्योंकि वो एक प्रैक्टिकल वैल्यू होता है एक्सपेरिमेंटली, लेकिन आप मॉलिक्यूलरिटी ऑफ द रिएक्शन जरूर बता सकते हैं। किसी भी chemical reaction में जितने मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट करेंगे वही होगा मॉलिक्यूलरिटी ऑफ द रिएक्शन, सीधा सीधा, यानी number of molecule participate in any elementary chemical reaction, बात खत्म। किसी भी chemical reaction में जो भी मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट करेगा वो मॉलिक्यूलरिटी ऑफ द रिएक्शन होगा। लेकिन एक बात आप ध्यान दीजिएगा, जब भी हम लोग मॉलिक्यूल चेक करेंगे रिएक्टेंट के साइड का चेक करेंगे, क्योंकि जब तक रिएक्टेंट में मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट नहीं करेंगे प्रोडक्ट नहीं बनेगा। तो मॉलिक्यूल कहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं, रिएक्टेंट में। तो आपको रिएक्टेंट का साइड का मॉलिक्यूल चेक करना है, यानी L H S, R H S नहीं चेक करना है। चलिए देखते हैं molecularity of the reaction. Next topic, molecularity of the reaction, या इसी को केवल शॉर्ट में बोलते हैं मॉलिक्यूलरिटी। मॉलिक्यूलरिटी जरा समझिएगा, हिंदी में बोलते हैं आणविकता, आणविकता, या फिर इसी को बोलते हैं अभिक्रिया की आणविकता, बात एक ही है। ये हो गया। अब देखिए पहले इसको लिखते हैं क्या होता है। Number of molecule participate in any chemical reaction in elementary step is called molecularity of the reaction. इसी को अगर हम लोग हिंदी में लिख दें तो किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले अणुओं के संख्या को आणविकता कहते हैं।
आणविकता कहते हैं। बस ये आपका हो गया। लेकिन आप एक बात ध्यान दीजिएगा कि जब भी हमारे अणु भाग लेते हैं अभिक्रिया में, वो रिएक्टेंट के साइड में लेते हैं, तो आपको रिएक्टेंट के साइड का मॉलिक्यूलरिटी चेक करना है, बस उसके बाद हम लोग बता देंगे। चलिए चेक करते हैं। यहाँ पे देखिए पहला एग्जाम्पल देखिएगा, एक एक करके चेक करेंगे। पहला, पहला मान लीजिए लिया जाए यहाँ पे C twelve H twenty two O eleven, इसका वाटर के साथ रिएक्शन कराते हैं एसिडिक मीडियम में। देखिए इस कंपाउंड का नाम है सुक्रोज, जिसको हम लोग चीनी कहते हैं, या चीनी का दूसरा नाम होता है टेबल शुगर। तो ये आपका हो गया। अब ये आपका क्या है, वाटर। तो मान लीजिए जब हम लोग चीनी को पानी में डालते हैं, यानी सुक्रोज को जब पानी में डिसॉल्व करेंगे एसिडिक मीडियम में, तो क्या मिलेगा हमको, ग्लूकोज और फ्रक्टोज मिलता है, सीधा सीधा बात है। तो यहाँ पे क्या मिलेगा, ग्लूकोज और फ्रक्टोज। तो यानी क्या बनेगा, C six H twelve O six plus C six H twelve O six. ये आपका बना ग्लूकोज, ये आपका बना फ्रक्टोज। ये आपका साइड कौन सा है, रिएक्टेंट। ये आपका साइड कौन सा है, प्रोडक्ट। रिएक्टेंट के साइड को क्या कहते हैं, L H S, left hand side. Product के साइड को क्या कहते हैं, R H S, right hand side. अब आपको चेक क्या करना है, एल एच एस के साइड में कितने एटम रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं या कितने मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जरा चेक करिएगा। तो इस साइड में पहला तो सुक्रोज के मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट कर रहे हैं, दूसरा वाटर के। अब आप ये मत सोचिएगा कि एरो का जो एच प्लस वो भी चला जाएगा, नहीं, हम लोग कैटलिस्ट को काउंट नहीं करेंगे, कैटलिस्ट को छोड़ देंगे, क्योंकि आपको पता होगा कि कैटलिस्ट किसी भी chemical reaction में पार्टिसिपेट करता है, उसके बाद जैसे हम लोग यूज़ करते हैं वो ऐसा ही बाहर निकल जाता है बाहर, तो कैटलिस्ट को काउंट नहीं करना है। तो यानी इस chemical reaction में कितने मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट किए, टू। तो यानी इस रिएक्शन का मॉलिक्यूलरिटी कितना बना, मॉलिक्यूलरिटी टू बना। देखिए मॉलिक्यूलरिटी को तो हम लोग देखते ही पहचान लेंगे। अब चलिए मैं यहाँ पे कुछ रिएक्शंस लिखता हूँ, आप उसका मॉलिक्यूलरिटी बताइएगा। तो ये आपके प्रैक्टिस के लिए है, जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा बताएंगे। चलिए एक एक करके मैं लिखता हूँ। पहला देखते हैं, N two plus O two, two N O, H two plus C L two, two H C L, H two plus I two, two H I, N two plus three H two, two N H three, पांचवा two K C L O three, M N O two लेंगे, हीट करेंगे, two K C L plus three O two. छठा लिखते हैं यहाँ पे, छठा हमारा हो जाएगा N two O five, heat करेंगे, N two O four O two. सातवां लिखते हैं C S three C double O C two H five, यहाँ पे इसका क्या करेंगे, हाइड्रोलिसिस करेंगे वाटर के साथ, तो यहाँ पे एसिडिक मीडियम में तो क्या बनेगा यहाँ पे C S three C O O H plus C two H five O H. फिर इसके बाद यहाँ पे आठवां C six H twelve O six plus six O two, six C O two plus six H two O. Next नौवां, इन सबको आपको प्रैक्टिस करना है एक एक करके, आप हमको बताएंगे कि इनका मॉलिक्यूलरिटी क्या होगा, एक एक करके हम लोग टेस्ट करेंगे यहाँ पे। आइए नौवां लिखते हैं। नौवां हमारा रहेगा six O two plus twelve H two O, फिर उसके बाद ट्वेल्व एच टू ओ। अब यहाँ पे हमारा क्या होगा, तो यहाँ पे बनेगा C six H twelve O six plus six O two plus six H two O, ये आपका बनेगा। यहाँ पे हमारा लाइट हो सकता है और भी तमाम प्रकार के एक्टिविटी होते हैं यहाँ पे। दसवां रिएक्शन देखते हैं, टेन वाला। अब मान लीजिए यहाँ पे दसवां रिएक्शन देखते हैं। अब आप देखिएगा कि यहाँ पे दसवां रिएक्शन में क्या लिखा जाता है। यहाँ पर लिख देते हैं N H four N O two, heat करेंगे two H two O plus N two. अब मान लीजिए यहाँ पे दस रिएक्शन लिखा गया है, आपको दसों रिएक्शन का मॉलिक्यूलरिटी बताना है। तो देखिए क्या करते हैं, पहले का चेक करते हैं। अब अगर हम पहला वाला रिएक्शन चेक करें, यहाँ पे मॉलिक्यूलरिटी बताएंगे, तो पहले रिएक्शन में कितना मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट कर रहा है, एक दो, तो मॉलिक्यूलरिटी क्या बना, दो, बस इतना ही आपको बताना है। इसमें भी एक है, इसमें भी एक है, तो मॉलिक्यूलरिटी कितना, वन प्लस वन टू। यहाँ पे मॉलिक्यूल एक है, यहाँ भी मॉलिक्यूल एक है, तो क्या बना, टू। यहाँ मॉलिक्यूल नाइट्रोजन तो एक है, लेकिन हाइड्रोजन कितना है, तीन मॉलिक्यूल है, तो यानी टोटल क्या हो गया, फोर। अब यहाँ पे देखिए टू के सी एल ओ थ्री के कितने मॉलिक्यूल है, दो है, तो इसका मॉलिक्यूलरिटी क्या बना, दो। एन टू ओ फाइव के कितने मॉलिक्यूल हैं, एक है, तो मॉलिक्यूलरिटी क्या बना, एक बना। इसका देखिए इथाइल एसीटेट के कितने मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट कर रहे हैं, एक, एक इसके मॉलिक्यूल, एक वाटर का मॉलिक्यूल, टोटल क्या बना, दो, मॉलिक्यूलरिटी टू हो गया। अब आगे आते हैं, ग्लूकोज है, ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल और ऑक्सीजन का सिक्स मॉलिक्यूल, टोटल मॉलिक्यूल कितना हुआ, सेवन, तो यानी मॉलिक्यूलरिटी क्या बना, सेवन बना। का ऑक्सीजन का सिक्स मॉलिक्यूल, वाटर का बारह मॉलिक्यूल, यानी बारह छः अट्ठारह, मॉलिक्यूलरिटी कितना पहुंच गया, अट्ठारह पहुंच गया। आगे अमोनियम नाइट्रेट है, अमोनियम नाइट्रेट का कितना मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट किया, एक, तो मॉलिक्यूलरिटी कितना हो गया, एक। अब एक बात समझिएगा, अगर किसी भी chemical reaction में केवल एक मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट करेगा तो उसका मॉलिक्यूलरिटी एक होगा। chemical reaction में दो मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट करेगा, मॉलिक्यूलरिटी दो होगा। chemical reaction में तीन मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट करेगा, मॉलिक्यूलरिटी तीन होगा। chemical reaction में चार मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट करेगा, मॉलिक्यूलरिटी चार होगा। chemical reaction में पांच मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट करेगा, मॉलिक्यूलरिटी पांच होगा। छह मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट करेगा, मॉलिक्यूलरिटी छः होगा। सिक्स, सेवन मॉलिक्यूल पार्टिसिपेट करेगा, मॉलिक्यूलरिटी सेवन होगा। तो हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं कि मॉलिक्यूलरिटी दो, तीन, चार, पाँच, छः। अगर मॉलिक्यूलरिटी हमारा दो हो गया तो उसको हम लोग डाई के नाम से भी बोल सकते हैं, तीन हो गया तो ट्राई भी बोल सकते हैं, मतलब ऐसे ऐसे नाम हम लोग दे सकते हैं। तो ये आपका क्लियर हो गया होगा कि मॉलिक्यूलरिटी को कैसे पहचाना जाता है।